नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Searchanzarg में। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि ओप्पो, वीवो, realme की तरफ से धमाकेदार और जो है smartphone लॉन्च होने जा रहा है। इसी महीने में अलग-अलग कंपनी अलग-अलग smartphone जो है लॉन्च कर रही है और इसमें से कौन सा सबसे ज़्यादा बीट करने वाला है इंडिया में। बाहर देशों की तो बात अलग है, लेकिन इंडिया में सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस वाला smartphone कौन सा है, तो आज इस वीडियो में हम आपको Top 5 smartphone बताने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें तो ऑनर की भी हम बात कर लेते हैं। ऑनर भी अब नए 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 जो smartphone है वो लॉन्च कर रही है और इंडिया की जो रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से ही, भले ही वो चाइना की कंपनी हो, हवाई कंपनी हो, लेकिन अब ऑनर वाला जो भी है ना, अच्छे अच्छे कैमरे वाले smartphone वीवो से सीख करके जो है अच्छे खासे उसी के कंपैरिजन में निकाल रही है। तो आइए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं ऑनर की तरफ से। ऑनर 90 है जो मोबाइल आपको तीन कैमरा की तरह बैक कैमरा उसमें मिल जाएगा, जिसमें कि चौंसठ जी बी जो है एक में चौंसठ जी बी दिया गया, उसमें 200 मेगापिक्सल और 12 मेगापिक्सल, 12 मेगापिक्सल, ये तीन कैमरा है, जिसमें कि आपको फ्रंट कैमरा चौंसठ मेगापिक्सल का मिल जाएगा और बैक कैमरा 200 मेगापिक्सल का मिल जाएगा और टू टू के दो कैमरे मिलेंगे। जो माइक्रो कैमरा होता है, जो छोटा चीज़ को बड़ा देखने में, देखने के लिए करना है, यानी बारीकी से अगर कोई भी चीज़ को आपको जूम करना है, जैसे कोई पत्ता है या पेड़ है उसको जूम करके बड़ा करना है, जैसे मिरर होता है ना उस तरह का, तो आपको बड़े में देखना है, छोटा चीज़ बड़े में देखना है तो आपको 2 मेगापिक्सल का इस्तेमाल कर सकते हैं, माइक्रो कैमरा रहता है वो। अब आगे बढ़ते हैं, इसका जो बैकअप है वो पाँच हज़ार एम एच की बैटरी बैकअप दी गई है और एमोलेड डिस्प्ले दिया गया है, इसमें 6.7 इंच का डिस्प्ले है, इसके अंदर एमोलेड डिस्प्ले दिया गया है। बाकी जो परफॉर्मेंस है उसमें एपर्चर जो है एपर्चर 2.5 दिया गया है और इसमें जो, जो बैक कैमरा है 1.9 और 10 के हिसाब से बढ़ते हैं।
अब आगे दिया गया है।
दूसरा जो फ़ोन है वो आपको realme की तरफ से है, जी टी आया था वो बहुत ज़्यादा, जी टी थ्री टू जो आया था वो बहुत ज़्यादा पॉपुलर हुआ, उसमें कैमरा भी क्वालिटी भी अच्छी थी, लेकिन उसी को देखते हुए अब नया फ़ोन लॉन्च हो रहा है जिसमें कि एक्सपेक्टेड इसकी जो, जो लॉन्च डेट है वो 27 अगस्त रखा गया है, यानी कि इसी महीने में आपको 27 अगस्त को मार्केट में देखने को मिल जाएगा फ़ोन। और इसकी जो Realme G T Neo five S E इसका फ़ोन का नाम है, यहाँ पे आप देख सकते हैं Realme G T Neo S E phone का नाम है। और इसमें जो है परफॉर्मेंस की बात करें तो इसमें जो स्नैपड्रैगन का सेवन प्लस टू जनरेशन दिया गया है, यानी सेवन प्लस जनरेशन जो है सेकंड जनरेशन। अभी जो पहले जो आ रहा था, इससे पहले फर्स्ट जनरेशन चल रहा था ना, अब सेकंड जनरेशन वाला जो smartphone जो स्नैपड्रैगन का चिपसेट बना है उसमें ये लॉन्च किया है। अब आगे बढ़ते हैं, इसमें रैम की बात की जाए तो रैम जो है आपको आठ जी बी रैम मिलेगा, इसमें आठ जी बी रैम और प्लस जो है चार जी बी एक्स्ट्रा मिलेगा। अब आगे बढ़ते हैं, इसमें चौंसठ जी बी का जो, जो कैमरा है वो बैक कैमरा आपको मिलेगा और आठ प्लस एम पी का जो, जो आठ मेगापिक्सल का कैमरा है और टू मेगापिक्सल का दो बैक कैमरा आपको मिलेगा। फ्रंट कैमरा की बात की जाए तो ये आपको 16 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा दे रहा है, जबकि इस प्राइस में आपको तेईस हज़ार यानी चौबीस हज़ार के आसपास तेईस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये का इसका प्राइस है। आपको प्राइस परफॉर्मेंस बहुत ही ज़्यादा है। इस रेंज में कम से कम आपको बत्तीस जी बी का ये होना चाहिए, लेकिन इसका जो परफॉर्मेंस स्नैपड्रैगन है, यहाँ पे कंपनी कैमरा को क्वालिटी को थोड़ा कम करके जो है प्रोसेसर पर थोड़ा ज़्यादा ध्यान दिया है। यहाँ पे आपको कैमरा क्वालिटी में कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। अब आगे बढ़ते हैं, तीसरे मोबाइल की तरफ हम चलते हैं। तो तीसरा मोबाइल है हमारा realme का 11। realme की तरफ से जो आया है वो 11 है। मीडियाटेक का डायमेंसिटी 6020 दिया गया है इसके अंदर, मीडियाटेक डायमेंसिटी 6020 दिया गया है इसमें, और बहुत ही बेहतरीन परफॉर्मेंस के साथ ये जो है मोबाइल स्नैप 18 अगस्त को ये लॉन्च होगा 2023 में। 18 अगस्त यानी इसी महीने में जो लॉन्च होने वाला फ़ोन है, उसी फ़ोन के बारे में हम आपको बता रहे हैं, जो कि आपको आठ जी बी रैम और आठ मेगापिक्सल का ही इसमें कैमरा दिया गया है। इसमें कंपेरिजन करना पड़ेगा। और आपको 50 मेगापिक्सल का, चौंसठ मेगापिक्सल का आपको बैक कैमरा और टू टू मेगापिक्सल का माइक्रो कैमरा दिया गया है। अब आगे बढ़ते हैं, इसमें बैटरी बैकअप की बात करें तो इसमें पाँच हज़ार के एम एच की बैटरी दी गई है। अब आगे हम बात करें इसकी जो आ, कैमरा अपर्चर है, अपर्चर आपको 2.5 इसके अंदर अपर्चर दिया गया है। अब आगे डिस्प्ले की बात की जाए तो six point four twenty four forty three दिया गया है इंच डिस्प्ले है, और इसका जो है इससे भी बड़ा है, रेडमी से भी बड़ा है, ठीक है।
काफ़ी बड़ा डिस्प्ले।
अब आगे बढ़ते हैं, दूसरा मोबाइल जो है Xiaomi की तरफ से आ रहा है, Xiaomi M I thirteen ultra जो है बहुत ही ज़्यादा, अगर आपकी परफॉर्मेंस, अगर आपके पास पैसे है अच्छा, तो आप इस मोबाइल का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब आइए जानते हैं इसका जो स्नैपड्रैगन का एट जनरेशन सेकंड जनरेशन चल रहा है, यानी आठ स्नैपड्रैगन का एट जनरेशन जो है वो आठ स्नैपड्रैगन एट और सेकंड जनरेशन, यानी स्नैपड्रैगन में जो एट थाउजेंड जो चल रहा था, स्नैपड्रैगन एट थाउजेंड उसका जो प्रोसेसर है वो चल रहा है, उसमें सेकंड जनरेशन उसमें और जो अपग्रेड किया गया है प्रोसेसर को, वो प्रोसेसर इसमें लेटेस्ट मॉडल का प्रोसेसर इसके अंदर दिया गया है। अब आइए बात करते हैं इसमें जो ट्वेल्व जी बी रैम दिया गया है इसमें और प्लस चार जी बी एक्स्ट्रा आपको एक्सटर्नल रैम दिया गया है, यानी वर्चुअल रैम आप एक्सटेंड कर सकते हैं चार जी बी तक। आगे बढ़ते हैं, पचास पचास का तीन कैमरा दिया गया है आपको, पचास पचास का बैकअप कैमरा और आपको जो है पचास सॉरी पचास पचास मेगापिक्सल का आपको तीन चार कैमरे दिए गए हैं इसमें। अल्ट्रा में मतलब M I ultra M I thirteen ultra जो है उसमें पचास पचास के चार दिए गए हैं इसमें कैमरा। बाबा बाबा चार कैमरे भाई क्या करेंगे लेकर के, चार कैमरे का किस तरह का यूज़ होता है, पचास पचास के चार कैमरे। सभी कैमरा एक कैमरा हो गया तो बहुत है, उसी में थोड़ा सा स्नैपड्रैगन का इसमें रैम बढ़ा देता, रैम अगर बढ़ा दिए तो अच्छा रहता था, रैम कम से कम चौबीस जी बी रैम कर देता वो भी अच्छा रहता था, रैम की जगह या प्रोसेसर बढ़ा देता तो उस तरह का दे सकते। तो बत्तीस जी बी का इसमें फ्रंट कैमरा दिया गया है। और आपको प्राइस की बात करें इसका 90 वाट का जो आपको क्विक चार्जर दिया गया है, जो कि आपको मैक्सिमम 10 से 12 मिनट में आपको चार्ज हो जाएगा, मोबाइल फुल चार्ज आपको हो जाएगा। जीरो से लेकर के हंड्रेड तक आपको <clears throat> 10 से 12 मिनट में हो जाएगा। अगर इसकी बात की जाए, प्राइस की बात की जाए तो प्राइस इसमें एक्सपेक्ट किया जा रहा है लगभग बहत्तर हज़ार के आसपास इसमें जो है प्राइस की बात की जा रही है। अब आगे बढ़ते हैं, वीवो की तरफ से एक फ़ोन आया है, आने वाला है, जो कि आपको 15 अगस्त तक यानी तीन से चार दिन में ये लॉन्च होने वाला ये फ़ोन है। वो आपको वीवो वी ट्वेंटी नाइन लॉन्च होने वाला है, वीवो वी ट्वेंटी नाइन यानी Vivo V twenty five, Vivo V twenty one, Vivo twenty three और वीवो वी ट्वेंटी फाइव, ये सब होने के बाद वीवो वी ट्वेंटी सेवन आया। अब वीवो वी ट्वेंटी नाइन आने जा रहा है, यानी कि वीवो वी ट्वेंटी नाइन आपको पंद्रह अगस्त को लॉन्च होगा ये। और वीवो वी ट्वेंटी नाइन स्नैपड्रैगन का सेवन सेवेंटी एट चिपसेट दिया गया है और आठ जी बी रैम, पचास मेगापिक्सल का आपको कैमरा है और आठ मेगापिक्सल, टू मेगापिक्सल के दो कैमरे, बैक कैमरे दिए गए हैं। और पचास मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा, सामने का कैमरा जो है आपको पचास मेगापिक्सल का है। और छियालीस एम एच की बैटरी दी गई है, चार हज़ार छः सौ एम एच की बैटरी है और अस्सी वाट का फास्ट चार्जर उसमें दिया गया है। और सेवन सेवेंटी एट आपको डिस्प्ले दिया गया है, सिक्स पॉइंट सेवन एट जो है आपको डिस्प्ले दिया गया है, सत्रह इंच की डिस्प्ले, समझ सत्तर सेंटीमीटर की डिस्प्ले है, ठीक है। और प्राइस की बात की जाए तो लगभग वही बत्तीस तैंतीस हज़ार के आसपास ये प्राइस है। उम्मीद करता हूँ कि ये मोबाइल आपको पसंद आया होगा। इसमें से आप जो भी परफॉर्मेंस वाले मोबाइल ले सकते हैं। हाँ, हम सजेस्ट नहीं कर सकते, लेकिन आप गेमिंग के लिए आपके जितने भी आप मोबाइल है वो आप गेमिंग के लिए आप ले सकते हैं। या आपको कैमरा क्वालिटी अगर आप बात करें तो कैमरा क्वालिटी में आपको वीवो वी ट्वेंटी नाइन आप ले सकते हैं। ये कैमरा क्वालिटी में ज़बरदस्त आपको परफॉर्मेंस देगा, क्योंकि वीवो वी ट्वेंटी फाइव भी पचास मेगापिक्सल का कैमरा था, बहुत ज़बरदस्त अभी भी चल रहा है, तो बहुत ज़्यादा सेलिंग हुआ। वीवो वी ट्वेंटी सेवन से ज़्यादा सेलिंग वीवो वी ट्वेंटी फाइव हुआ था। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।